हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है alok bajpai। आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number 1 study channel wifistudy पर, और आप लोग इस समय जुड़े हुए हैं wifistudy 2.0 official YouTube channel पर। तो सारे विद्यार्थी जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिएगा, सेशन को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को फटाफट से आप सभी लोग बच्चे सब्सक्राइब कर दीजिए। बेहतरीन तरीके से हम लोग wifistudy 2.0 पर जुड़े हुए हैं और यहीं पर हम लोग शानदार जानदार तरीके से बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर डिस्कस करते हैं। और आज की जो क्लास है, एक क्लास 4:30 बजे भी रहेगी और एक क्लास इसी चैनल पर शाम को 8 बजे भी होने वाली है। तो आप सभी लोग इन सारी क्लासेस से जरूर जुड़िए, अधिक से अधिक संख्या में आप सभी लोग इन सारी क्लासेस से जरूर जुड़िए और बेहतरीन तरीके से आप लोग यहाँ पर सेशन को भैया शेयर कीजिए। सारे लोग जितने लोग भी जुड़े हुए हैं फटाफट शेयर करो और मुझे Unacademy लर्नर ऐप पर फॉलो करोगे तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आप लोगों को जरूर मिलेगा। जितने लोग भी यहाँ पर जुड़े हुए हो हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा अगर आप मुझे फॉलो करेंगे Alok Kumar Bajpai के नाम से Unacademy लर्नर ऐप पर। किसी भी कोर्स का Subscription लेना चाहते हैं, कोड लगाना है आपको कैपिटल लेटर में ABSIR10, इसका कोड लगाने से आप लोगों को निश्चित रूप से डिस्काउंट जरूर मिलने वाला है। और ये देख सकते हो आप लोग बहुत सारे बैचेस शुरू हुए हैं, इन सारे बैचेस में आप लोग पढ़ सकते हो। अगर ABSIR10 code लगा करके Subscription लेते हो, सारे educator की क्लास कर सकते हो, सारे के सारे educator के प्लस कोर्स कर सकते हो, उनसे बातचीत कर सकते हो सीधे। कैसे हो भाई Nawab of the world David Roy, कैसे हो? सारे लोग शेयर कर देंगे एक बार। सफलता बैच भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। और देखिए आज का डाउट बाय Unacademy पर अपना प्रश्न जो है इमेज फॉर्म में सेंड कीजिए, इंस्टेंट आंसर मिलेगा। टेस्ट सीरीज कोई भी आप लोग एकदम फ्री में टेस्ट सीरीज आप लोग यहाँ से प्राप्त कर सकते हो। आइकॉनिक Subscription सारे लोग भैया प्राप्त कीजिए, आइकॉनिक फीचर्स आपको मिलने वाले हैं। आइकॉनिक के मतलब हर एक चीज में आपको प्रायोरिटी मिलेगी। और आइकॉनिक Subscription लेने पर भी ABSIR10 code लगा करके आप लोगों को डिस्काउंट निश्चित रूप से मिलने वाला है। ये 24 तारीख को एक कॉम्बैट है, तो आप सभी लोग भैया इसमें इनरोलमेंट कर लेंगे, शानदार जानदार प्राइज भी जीतेंगे। फ्री में इनरोलमेंट करने के लिए ABSIR10 code का प्रयोग आप सभी विद्यार्थियों को जरूर करना है। तो एक बार सारे लोग जितने लोग भी जुड़े हुए हैं मेरे साथ, फटाफट से सेशन को भाई शेयर कीजिए तेजी से। जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े हुए हैं आप सभी लोग एक बार तेजी से सभी के सभी विद्यार्थी सेशन को भैया शेयर कीजिए, सारे लोग फटाफट से शेयर कर देंगे। आगे बढ़ते हैं। आज का डाउट बाय Unacademy पर जरूर बच्चे अपना क्वेश्चन पूछा करिए, रेज हैंड का प्रयोग जरूर कीजिए, इससे आप लोग सीधे यहाँ पर जुड़ सकते हैं। रेज हैंड का प्रयोग करने से सीधे educator महोदय से बातचीत कर सकते हैं। प्लस कोर्स लेना है, आइकॉनिक कोर्स लेना है, ABSIR10 code लगाना है। 13 से 15 अप्रैल आप देख सकते हो, आज भी अभी समय है। ssc का 6 महीने का Subscription लेने पर 1 महीने एडिशनल Subscription, 12 महीने पर 3 महीने, 24 महीने पर 6 महीने का Subscription दिया जा रहा है। और साथ में अगर हमारा कोड लगाते हैं ABSIR10 तो इससे आप लोगों को डिस्काउंट भी निश्चित रूप से जरूर मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये शानदार जानदार 5000 का गिफ्ट वाउचर है। आपको करना क्या है, मॉक टेस्ट है, उस मॉक टेस्ट को जरूर दीजिए आप लोग, बढ़िया बेहतरीन तरीके से यहाँ पर भी इनरोलमेंट कर लीजिए भाई सारे लोग। और ये बड़ा ज़बरदस्त है आपका, 11 से 17 अप्रैल के बीच में आज का डाउट बाय Unacademy पर अधिकतम डाउट आप पूछ सकते हो। जितने डाउट पूछेंगे जिस व्यक्ति को, जिस विद्यार्थी के, उसको यहाँ पर एक शानदार जानदार गिफ्ट वाउचर जरूर दिया जाएगा। ठीक है, मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर जरूर जुड़ जाइए, GS/GK by alok sir. पहला सवाल है भाई, वर्ल्ड पोस्ट डे ये कब मनाया जाता है? एक बार तेजी से आंसर करोगे भाई, वर्ल्ड पोस्ट डे ये आपका कब मनाया जाता है? प्रश्न का उत्तर क्या होगा? जल्दी से आंसर करोगे भाई। वर्ल्ड पोस्ट डे जो है ये आपका कब मनाया जाता है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? 24 अक्टूबर, 9 सितंबर, 9 अक्टूबर या 24 सितंबर? फटाफट से आंसर कीजिए फास्ट। देखो बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बेहतरीन सवाल है, बहुत ध्यान से समझिएगा। ये जो वर्ल्ड पोस्ट डे मनाया गया है, वर्ल्ड पोस्ट डे बड़ा इंपॉर्टेंट है, और ये आपका मनाया जाता है 9 अक्टूबर को। 24 अक्टूबर को सारे लोग जानते हैं यूएनओ डे मनाया जाता है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, तो इसलिए यूएनओ डे मनाते हैं। अगला सवाल है, who became the new prime minister of Jordan? Jordan के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? एस ह्यूगे सुगा या बिसर अल खसाब, जीन कॉस्टेक्स या जेम्स मॉर्पे? कौन भैया बने हैं यहाँ के जॉर्डन के प्रधानमंत्री? तेजी से आंसर कीजिएगा भाई, जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा बच्चे? देखो भाई बहुत बढ़िया सवाल है, सारे लोग बहुत ध्यान से समझिएगा। देखो जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री अगर कभी भी पूछा जाएगा तो बने हैं भैया ये बिसर अल खसाब, ठीक है भाई, ये बने हैं। अगला सवाल है, overdraft saving the Indian saver, ये बुक जो है अभी हाल ही में लिखी गई थी, उर्जित पटेल साहब की बुक है। तो आपको बताना है किस पर लिखी गई है, इसका विषय क्या है? लोन है, एनपीए है, इंश्योरेंस है, कोरोना है। आरबीआई के पूर्व गवर्नर साहब के द्वारा ये किताब लिखी गई है। आपको बताना है कि भाई ये जो है किस पर, इसका विषय क्या है, इसका सब्जेक्ट क्या है। अमन अली खान, सुरभि जायसवाल, सारे लोग एक बार शेयर जरूर कर देंगे सेशन को भाई। Overdraft saving the Indian saver, ये आपका नॉन परफॉर्मिंग एसेट के ऊपर। नॉन परफॉर्मिंग एसेट क्या होते हैं? जब भी कोई व्यक्ति लोन लेता है और अगर उस लोन की, लोन हमेशा दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक प्रिंसिपल अमाउंट में, एक इंटरेस्ट में, तो लगातार 3 महीने यानी कि 90 दिन तक ना ही कोई प्रिंसिपल अमाउंट, ना ही कोई इंटरेस्ट यानी कि ईएमआई में दोनों काउंट होते हैं, ना ही कोई प्रिंसिपल अमाउंट भर रहा है ना ही कोई इंटरेस्ट लगातार 90 दिनों तक, तो ऐसे लोन्स को बैंक एनपीए डिक्लेयर कर दी है और फिर उनकी रिकवरी करती है। और इसी को ध्यान में रखते हुए बहुत सारा एनपीए अभी बाकी है, तो इसीलिए ये इन्होंने किताब लिखी है। ठीक है, अगला सवाल है, which country announce the closure of the coal industry? किस देश ने कोयला उद्योग बंद करने की घोषणा की है? आंसर कीजिए भाई सारे लोग तेजी से। कोयला उद्योग बंद करने की घोषणा किसने की है? देखो भाई 2038 तक कह दिया है कि कोयला उद्योग हमारे यहाँ पूरी तरीके से बंद हो जाएगा और उसकी घोषणा करने वाला है देश जर्मनी। ठीक है भाई, फ्रांस की राजधानी हम सारे लोग जानते हैं यार पेरिस है, सीन नदी के किनारे है। अमेरिका की राजधानी Washington DC, District of Columbia, Potomac नदी के किनारे। जर्मनी की कैपिटल बर्लिन है, कनाडा की कैपिटल ओटावा है। विश्व में सबसे लंबी तटरेखा जो है वो आपकी कनाडा की है। क्या हो गया भाई, बोलिए बच्चे। ठीक है, आगे बढ़ा जाए अगले प्रश्न की तरफ। नेकारा सम्मान योजना हाल ही में शुरू की गई, कहां पर? नेकारा सम्मान योजना जो है वो हाल ही में शुरू की गई थी, कहां पर? उड़ीसा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या कर्नाटका? देखो भाई, नेकारा सम्मान जो है बुनकरों के लिए था, बुनकरों के लिए था और यह शुरू किया गया है भाई कर्नाटक सरकार के द्वारा। किसके द्वारा? कर्नाटक सरकार द्वारा। कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु है। कर्नाटक के दो नृत्य जरूर याद रखने हैं, एक हटरी याद रखना है, दूसरा यक्षगान याद रखना है। इसकी कैपिटल बेंगलुरु के संस्थापक हैं केम्पेगौड़ा और उन्हीं केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची प्रतिमा, कांसे की प्रतिमा इस बार बेंगलुरु शहर में स्थापित की गई है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। हड़प्पा स्थल की खोज किसके द्वारा की गई? क्या आंसर होगा भाई? हड़प्पा स्थल की जो खोज है वो किसके द्वारा की गई? इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? फटाफट आंसर कीजिए। हड़प्पा स्थल की जो खोज है वो किसके द्वारा की गई, एक बार सही आंसर कीजिए भाई।
देखो, हड़प्पा स्थल की जो खोज है जो की गई है वो दयाराम साहनी ने, और दयाराम साहनी ने 1921 में हड़प्पा स्थल की खोज की है भाई। दयाराम साहनी ने 1921 में हड़प्पा स्थल की खोज की है। हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित था और रावी नदी के बाएं तट पर हड़प्पा स्थित था। और जो मोहनजोदड़ो है इसकी खोज राखाल दास बनर्जी ने की है। मोहनजोदड़ो की जो खोज है वो भैया राखाल दास बनर्जी ने की है। इस बात को भी आप लोगों को याद रखना है, बहुत ही बेहतरीन आपका यहाँ पर ये क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, याद रहेगा, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्विलोकन का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? न्यायिक पुनर्विलोकन का जो प्रावधान है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? एक बार तेजी से आंसर कीजिए भैया, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, तेजी से आंसर कीजिए भाई सारे लोग। देखो भाई, न्यायिक पुनर्विलोकन का जो प्रावधान है जो लिया गया है वो आपका लिया गया है, न्यायिक पुनर्विलोकन का प्रावधान अमेरिका के संविधान से लिया गया है। जुडिशियल रिव्यू का जो प्रावधान है वो अमेरिका के संविधान से लिया गया है, याद रखना है। आयरलैंड के संविधान से DPSP directive principles of state policy लिए गए हैं। और कनाडा की अगर बात करेंगे तो सबसे लंबी तटरेखा है, सबसे लंबी तटरेखा है भैया कनाडा की। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, केंद्रीय लीची संस्थान कहाँ स्थित है? लखनऊ, मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरपुर या राजमुंद्री? क्या आंसर होगा भाई? बोलिए भाई जल्दी से, क्या आंसर होगा? फटाफट आंसर कीजिए। देखो भाई, केंद्रीय लीची संस्थान की बात करेंगे तो ये मुजफ्फरपुर है। यहाँ की शाही लीची भाई बहुत प्रसिद्ध है, शाही लीची जो है तो यहाँ की बहुत प्रसिद्ध है, याद होना चाहिए। लखनऊ में अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम है, लखनऊ में सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट है। लखनऊ में अगर पूछा जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम भी आपका लखनऊ में ही स्थित है। ये पॉइंट आप लोगों को बिल्कुल याद होना चाहिए। ठीक है भैया, याद रहेगा हाँ या ना? एक बार जल्दी से सारे लोग बता देंगे भाई, फटाफट से तेजी से बता दीजिए आप सभी लोग।
देखो भाई, राजमुंद्री में तंबाकू अनुसंधान संस्थान है, याद होना चाहिए, ठीक है। राजमुंद्री में तंबाकू अनुसंधान संस्थान है। अगला सवाल है, कौन सी जनजाति अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से संबंधित नहीं है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से संबंधित नहीं है, यह आप लोगों को बताना है भाई। बोलिए भाई जल्दी से, फास्ट। देखो भाई, अंडमान निकोबार द्वीप समूह से जो संबंधित नहीं है वो आपकी हो जाती है बागता। जराबा भी है, सेंटिनलीज भी है, सोमपेन भी है। जराबा भी है, सेंटिनलीज भी है और सोमपेन भी है, लेकिन ये बागता भाई नहीं है, ठीक है। अगला सवाल है, बौद्ध जनजाति किससे संबंधित है? फटाफट आंसर कीजिए भाई। बौद्ध जनजाति जो है ये आपकी किससे संबंधित है? प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बौद्ध जनजाति जो है वो आपकी किससे संबंधित है? प्रश्न का उत्तर क्या होगा? तेजी से आंसर करोगे भैया, फास्ट। जितने लोग जुड़े हुए हैं एक बार तेजी से आंसर कीजिए। बौद्ध जनजाति जो है वो किससे संबंधित है, उत्तर क्या होगा? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ये आपका आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश देखो क्या क्या चीजें हैं। कोविड-19 का भाई टीकाकरण हो गया 100%, एलपीजी कनेक्शन वहां की सरकार ने कह दिया हमने 100% कर दिया। बंदर को वर्मिंग यानी कि हिंसक जानवर 1 साल के लिए घोषित किया। जाखू टेम्पल भी यहीं पर स्थित है और आलू अनुसंधान संस्थान हिमाचल प्रदेश में ही है। केरल में नारियल अनुसंधान संस्थान है कासरगोड में, ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा। अगला सवाल है, कृषकों की सहायता के लिए किस मध्यकालीन शासक ने पट्टा और कबूलियत की व्यवस्था को प्रारंभ किया था? आंसर क्या होगा? पट्टा और कबूलियत की व्यवस्था को कौन से शासक ने प्रारंभ किया है? प्रश्न का सही उत्तर भाई क्या होगा? बिल्कुल आयुष आपका सही है भाई। देखो भाई, ये जो पट्टा और कबूलियत है, ये जो पट्टा और कबूलियत की प्रथा है, ये भाई शेर शाह सूरी ने शुरू की है। शेर शाह सूरी का नाम था फरीद और बहार खां लोहानी के यहाँ ये नौकरी करता था। वहां पर दक्षिणी बिहार के सूबेदार थे बहार खां लोहानी। वहां पर इसने एक शेर को मार दिया तो इसका नाम हो गया शेर खान। फिर 1539 में चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित करने के बाद में इसने शेरशाह की उपाधि धारण की। ये पॉइंट आप लोग याद रखोगे। अलाउद्दीन का वास्तविक नाम है अली गुरसास और फिरोज शाह तुगलक जो हैं ये दिल्ली सल्तनत के आदर्श सुल्तान है, याद होना चाहिए, ठीक है भाई। ये जलालुद्दीन कर दोगे भाई, अलाउद्दीन लिख दिया, ये जलालुद्दीन है।
दोनों अलाउद्दीन लिख दिया था ना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाते हैं? प्रश्न का सही उत्तर भाई क्या होगा? सारे लोग एक बार सेशन को भाई शेयर जरूर कीजिए, जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े हुए हैं फटाफट से शेयर जरूर कीजिए सेशन को। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। भारतीय राष्ट्रीय समुद्री दिवस जो मनाते हैं वो 5 अप्रैल को। विश्व पृथ्वी दिवस आपका 22 अप्रैल को, विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाते हैं। अगला सवाल है, विश्व विज्ञान संगठन जो है, मौसम विज्ञान संगठन, विश्व मौसम विज्ञान संगठन, इसका हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? रोम, बुडापेस्ट, लंदन या जिनेवा? विश्व मौसम विज्ञान संगठन जो है इसका मुख्यालय भाई कहाँ स्थित है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? देखो भैया, विश्व मौसम विज्ञान संगठन जो है ये आपका मुख्यालय है जिनेवा में, और जिनेवा कहाँ है भाई? स्विट्जरलैंड में, ठीक है। रोम में फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय है। बुडापेस्ट ये हंगरी की राजधानी है और बुडापेस्ट डेन्यूब नदी के किनारे है, लंदन टेम्स नदी के किनारे है। एमनेस्टी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर लंदन में ही है। अगला सवाल है भाई, हंगपन दादा ब्रिज ये किस नदी पर स्थित है? हंगपन दादा ब्रिज जो है वो किस नदी पर स्थित है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? सुबनसिरी, साबरमती, कृष्णा या तवी? बोलिए भाई। देखो, हंगपन दादा ब्रिज जो है वो आपका हो जाएगा सुबनसिरी। साबरमती के किनारे अहमदाबाद शहर है, कृष्णा के किनारे आपके विजयवाड़ा अमरावती शहर है, और तवी के किनारे जम्मू शहर स्थित है। कौन सा शहर स्थित है? जम्मू। ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं। श्री मूकाम्बिका मंदिर कहाँ स्थित है? श्री मूकाम्बिका मंदिर महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या कर्नाटका? क्या आंसर होगा भाई? देखो भैया, मूकाम्बिका मंदिर की अगर कभी भी बात करोगे, जो श्री मूकाम्बिका मंदिर है ये आपका श्री मूकाम्बिका मंदिर ये कर्नाटका में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? कर्नाटका में। ठीक है, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। कंजिया झील एक प्राकृतिक झील है, कहाँ पर है? उड़ीसा, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु या वेस्ट बंगाल? कंजिया झील कहाँ पर स्थित है भाई?
देखो भाई बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है, तेजी से आंसर कीजिए आप सभी लोग। देखो कंजिया झील जो है ये आपकी स्थित हो जाती है उड़ीसा में, कैपिटल भुवनेश्वर है इसकी। इंटरनेशनल नो डाइट डे कब मनाते हैं? अंतरराष्ट्रीय आहार दिवस ये कब मनाया जाता है? प्रश्न का उत्तर क्या होगा? International no diet day. देखो भाई इंटरनेशनल नो डाइट डे जो मनाते हैं ये प्यारे विद्यार्थियों मनाया जाता है 6 मई को। 2 मई को टूना डे मनाते हैं, 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। भारत का पहला फोरेंसिक यूनिवर्सिटी किस राज्य में स्थित है? केरला, आंध्र प्रदेश, गुजरात या तमिलनाडु? पहला फोरेंसिक विश्वविद्यालय ये कहां पर स्थित है? प्रश्न का सही उत्तर भाई क्या होगा? देखो भाई पहला फोरेंसिक जो विश्वविद्यालय है ये आपका हो जाएगा गुजरात में। अगला सवाल, पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान किस स्थान पर स्थित है? पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान। देखो ये पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान अगर पूछा जाएगा तो पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। उत्तराखंड की राजधानी की बात करते हैं तो हम लोग जानते हैं देहरादून है, और ग्रीष्मकालीन राजधानी क्या है? गैरसैंण। ठीक है, 9 नवंबर सन 2000 को बना था उत्तराखंड। 9 नवंबर सन 2000 को उत्तराखंड का निर्माण हुआ। अगला सवाल है, राजघाट बांध किस नदी पर स्थित है? नर्मदा, कावेरी, कृष्णा या बेतवा? राजघाट बांध ये किस नदी पर स्थित है? फटाफट से आंसर कीजिएगा भाई सारे लोग। ओके भाई आनंद गुप्ता, बिल्कुल राजघाट बांध बेतवा नदी पर है और बेतवा के किनारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल भी स्थित है। बेतवा नदी पर एक बांध है जिसको हम लोग जानते हैं माता टीला बांध।
नर्मदा नदी पर जो बांध बने हुए हैं, इंदिरा सागर, सरदार सरोवर, बारगी और महेश्वर। इंदिरा सागर बांध, सरदार सरोवर बांध, बारगी बांध और महेश्वर बांध ये नर्मदा बने हुए हैं। 16 मई को कौन सा दिवस मनाया गया? International day of light, national handloom day, national workers day या इनमें से कोई नहीं? देखो भैया 16 मई को जो मनाया जाता है, 16 मई को मनाते हैं हम लोग इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट, ये 16 मई को मनाते हैं। नेशनल हैंडलूम डे हम लोग 7 अगस्त को मनाते हैं। ठीक है, अगला सवाल है, पलामू टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल या उत्तर प्रदेश? पलामू टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर स्थित है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तेजी से आंसर कीजिए बच्चे। पलामू टाइगर रिजर्व बिल्कुल सही है भाई, पलामू टाइगर रिजर्व आपका झारखंड में है। बिहार की राजधानी देखिए पटना है, ठीक है, और वेस्ट बंगाल की कोलकाता जानते हैं हम लोग, उत्तर प्रदेश की लखनऊ जानते हैं। अगला सवाल है, भारत का सबसे पुराना उच्च न्यायालय कौन है? सबसे पुराना भारत का उच्च न्यायालय कौन सा है? जो हो जाता है भाई कलकत्ता उच्च न्यायालय सबसे पुराना उच्च न्यायालय है। अगला सवाल है, उच्च पहाड़ी अनुसंधान प्रयोगशाला किस पहाड़ी स्टेशन में स्थित है? क्या आंसर होगा इसका? उच्च पहाड़ी अनुसंधान प्रयोगशाला जो है वो किस पहाड़ी स्टेशन में स्थित है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? उच्च पहाड़ी अनुसंधान प्रयोगशाला जो है ये आपका स्थित हो जाती है भाई लद्दाख में। ठीक है बच्चे, कहाँ पर स्थित होती है? लद्दाख। एक ऐसा यूनियन टेरिटरी है, केवल दो ही जिले हैं, एक लेह है और दूसरा कारगिल है। अगला सवाल है, International fire fighters day observe on, अंतरराष्ट्रीय फायर फाइटर डे कब मनाया जाता है? 4 मई, 3 मई, 2 मई, 5 मई।
अंतरराष्ट्रीय फायर फाइटर डे जो है ये आपका कब मनाते हैं? ये मनाते हैं प्यारे विद्यार्थियों हम लोग 4 मई। ठीक है, अगला सवाल है, राजीव गांधी राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय किस शहर में है? पटियाला, बेंगलुरु, इंदौर, लखनऊ। राजीव गांधी राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय, ये लॉ यूनिवर्सिटी की बात हो रही है। राजीव गांधी राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय की बात करेंगे तो ये आपका पटियाला में स्थित है। बेंगलुरु वृषभावती नदी के किनारे है। इंदौर की बात करेंगे तो याद रखना इसको मिनी बॉम्बे बोलते हैं इंदौर को। लखनऊ की बात करते हैं नवाबों का शहर कहते हैं, और लखनऊ की बात करते हैं तो यहाँ पर अटल बिहारी वाजपेयी काना स्टेडियम है, नवाब आसफुद्दौला के द्वारा बनाया गया बड़ा इमामबाड़ा भी यहीं पर स्थित है। अगला सवाल है, मुगल सिंहासन के लिए औरंगजेब कब सफल हुआ? इसके बाद आपकी एक क्लास 4:30 बजे है wifistudy स्टूडियोज पर, फिर एक क्लास रात में 8 बजे है, ये सेम चैनल पर wifistudy 2.0 पर है। ठीक है भाई, मुगल सिंहासन के लिए औरंगजेब 1658 में, कैसे, ऐसे समझ लीजिए, 1526 से 30 बाबर, 30 से 40 एक टर्म, और 1555 से 56 दूसरा टर्म हुमायूं। अकबर 1556 से 1605 अकबर, 1605 से लेकर के 1627 जहांगीर, 1627 से 1658 शाहजहां, और 1658 से 1707 औरंगजेब। भैया याद रहेगा ये, हाँ या ना एक बार बता देंगे कमेंट सेक्शन में सारे लोग, जल्दी से बता दीजिए कमेंट सेक्शन में सारे लोग, हाँ या ना क्लियर है सारे लोगों को? चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व कविता दिवस कब मनाते हैं? 21 जून, 21 मार्च, 22 मार्च, 22 अप्रैल। कब मनाया जाता है भाई विश्व कविता दिवस? देखो 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस है, 22 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस है, 22 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस है या विश्व पृथ्वी दिवस है, और 21 मार्च को विश्व कविता दिवस के रूप में मनाते हैं। अगला सवाल है, Mantoux test is for, Mantoux परीक्षण किसके लिए है? तो बिल्कुल एड्स का डायग्नोज होता है एलिजा, टाइफाइड का होता है विडॉल, सिफिलिस का होता है कान टेस्ट, ट्यूबरकुलोसिस का मेंटॉक्स होता है। ठीक है, यहीं तक रखेंगे हम लोग। अब 4:30 बजे wifistudy स्टूडियोज चैनल पर जुड़िए आप। कितने बजे? शाम को 4:30 बजे। ओके, तो यहीं तक प्यारे विद्यार्थियों रखते हैं। अब 4:30 बजे भैया आप सभी लोग जुड़िएगा, जितने लोग हैं यहाँ पर हर एक विद्यार्थी जुड़ेगा 4:30 बजे। ये रिपोर्ट एंड विन आप लोग देख सकते हो, जितने लोग जुड़े हुए हैं मेरे साथ। और सेशन अच्छा लगा हो, हमारे क्वेश्चंस में आनंद आया हो। अभी इसके बाद में क्लास रहेगी wifistudy स्टूडियोज चैनल पर 4:30 बजे, तो शेयर जरूर कर दीजिए, सेशन अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा।